Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Be Authentic. तो आज हम बात करेंगे assistant section officer in Ministry of External Affairs. As I promised मैं आपको एसएससी सीजीएल की हर एक पोस्ट की वर्क प्रोफाइल के बारे में बताऊंगी और इससे पहले मैं आपको CBI Sub-Inspector की जॉब प्रोफाइल आप लोगों से शेयर कर चुकी हूं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। तो ASO इन MEA, वो कैंडिडेट जो फॉरेन में पोस्टिंग चाहते हैं उनके लिए ये अप्रोप्रिएट जॉब है और एसएससी सीजीएल की सिर्फ एक ही पोस्ट ऐसी है जिसमें आपको फॉरेन पोस्टिंग मिलती है। ये ग्रुप बी की छियालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है और उसके साथ साथ इसके क्या पर्क्स साथ में रहते हैं, अलाउंसेस क्या मिलते हैं आपको, इसका वर्क प्रोफाइल क्या रहता है, कैसे इसमें सिलेक्शन होता है और इसमें प्रमोशनल एस्पेक्ट्स क्या है, इन सब चीजों के बारे में डिटेल में आज हम डिस्कस करेंगे। 2024 के वो कैंडिडेट्स जो ASO MEA को टारगेट कर रहे हैं उनके लिए ये बेस्ट वीडियो है। आपको A to Z information इस वीडियो में मिलेगी। हमेशा की तरह मैं एक डाउट डिस्ट्रॉयर का काम करूंगी और जितने भी आपके डाउट्स हैं उसको इस वीडियो में डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर आप कैसे सेलेक्ट हो सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में? तो इसके लिए एक एग्जाम होता है एसएससी सीजीएल। ये एक ग्रेजुएशन बेस्ड एग्जाम है। कोई भी कैंडिडेट जिसने अपनी ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में करी है वो इसके लिए अपीयर हो सकते हैं और ये एक ग्रुप बी की पोस्ट है जैसे मैंने आपको पहले बताया, और इसकी बेसिक चौवालीस नौ सौ से शुरू होती है। और, अ, इस एग्जाम को देने के बाद अगर आपका रैंक 200 के अंडर आ जाता है तो अनरिजर्व्ड कैटेगरी कैंडिडेट के लिए पूरे पूरे चांसेस रहते हैं कि उनको ASO MEA मिल जाए। इस सिलेक्शन होने के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होता है और एसएससी सीजीएल की जितनी भी पोस्ट है उसमें आपका hard and fast medical test नहीं होता, सिंपल सा आपका टेस्ट होता है जिसमें आपकी शुगर वुगर बीपी वगैरह टेस्ट किया जाता है। ये आपकी एक डेस्क जॉब रहती है, इसमें आपका फील्ड का कोई काम नहीं होता और डेस्क जॉब जनरली आपकी दिल्ली में रहती है, एक्स सिटी में, बट उसके अलावा आपकी वाई सिटी और कुछ कुछ जेड सिटी में भी इसकी पोस्टिंग आती है। एचआरए और टीपीटी अलाउंसेस आपकी सिटी के अकॉर्डिंग वेरी करते हैं, जैसे एक्स सिटी में आपका एक्स्ट्रा रहता है, फिर उससे कम आपका वाई सिटी में आता है, फिर आपका जेड सिटी में आता है। और ये आपकी एक डेस्क जॉब रहती है जैसे मैंने आपको पहले बताया, और इसमें कोई भी पब्लिक डीलिंग आपकी नहीं रहती। तो एनुअल इंक्रीमेंट मिलता रहता है जिसमें आपकी सैलरी, अ, इंक्रीज होती रहती है और उसके अलावा अगर आप प्रमोशन लेते हो तो फिर आपकी सैलरी में अच्छा खासा डिफरेंस आ जाता है। और जो आपके, अ, ऑफिस आवर्स होते हैं वो नाइन टू फाइव थर्टी होते हैं, जैसे कि सभी, अ, अ, सरकारी नौकरी में होता है, जिस कई जगह पे ये साढ़े नौ से छः बजे तक होते हैं, कई जगह पे ये नाइन टू फाइव थर्टी होते हैं। और उसके बाद अगर आप दिल्ली में पोस्टेड हैं तो आपको गवर्नमेंट क्वार्टर मिल जाते हैं जनरली एक साल के अंदर अंदर। तो अगर हम प्रमोशनल एस्पेक्ट की बात करें तो अगर आप ASO सेलेक्ट होते हो तो उसके बाद आपकी नेक्स्ट प्रमोशन होती है SO, that is section officer. Generally पांच से छह साल के अंदर अंदर आपकी प्रमोशन हो जाती है और उसके बाद नेक्स्ट प्रमोशन आपकी आती है, अ, अंडर सेक्रेटरी की।
अंडर सेक्रेटरी इस पोस्ट पे जो यूपीएससी के सेलेक्टेड कैंडिडेट होते हैं वो डायरेक्टली इस पोस्ट पे आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रमोशन होती है deputy director, then director. Generally जो ASO सेलेक्ट होते हैं MEA में वो डिप्टी डायरेक्टर की पोस्ट तक पहुँचते हैं। अब हम बात करते हैं फॉरेन पोस्टिंग की। जो कैंडिडेट एक बार प्रोबेशन क्लियर हो, आपका हो जाता है, उसके बाद आप एलिजिबल हो जाते हो फॉरेन पोस्टिंग के लिए, बट उससे पहले भी आपको फॉरेन पोस्टिंग मिल जाती है। कई केसेस में देखा गया है कि एक बार ज्वाइनिंग होने के 10 या 11 महीने के बाद ही आपको फॉरेन पोस्टिंग के लिए ऑफर किया जाता है और उससे पहले आपकी 3 महीने की ट्रेनिंग होती है। उसके बाद आपका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। जिस भी कंट्री में आपको भेजा जा रहा है उसकी अगर स्पेसिफिक लैंग्वेज है अदर देन इंग्लिश, तो उसके लिए आपको पूरी तरह से ट्रेन किया जाता है और उसके बाद वो टेस्ट क्लियर होने के बाद ही आप एलिजिबल होते हो उस कंट्री के लिए। इससे पहले आपसे एक फॉर्म भरवाया जाता है, आपकी चॉइसेस ली जाती है कि किस-किस कंट्री में आपको भेजा जा सकता है। अगर आपका सिलेक्शन किसी कंट्री के लिए हो जाता है तो उस अपॉर्चुनिटी को भी आप फोरगो कर सकते हो, मतलब आप जाने से मना कर सकते हो। बट ऐसा करने के बाद आप 2 साल तक दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते, ये आप पे रिस्ट्रिक्शन लग जाती है। तो अब हम बात करते हैं बेनिफिट्स की, कौन-कौन से बेनिफिट हैं जो ASO MEA को मिलते हैं। पहले मैं बात करूँगी उन बेनिफिट्स की जो आप इंडिया में रहते हुए अवेल करते हो और जनरली सभी पोस्ट में हर कोई जो एसएससी सीजीएल में सेलेक्ट हुआ है, हर कोई इन अपॉर्चुनिटी को अवेल करता है। फिर मैं आपको वो बेनिफिट्स बताऊँगी जो आपको फॉरेन पोस्टिंग में मिलते हैं। तो अगर आप इंडिया में ही पोस्टिंग है आपकी, आपको मेडिकल फैसिलिटीज मिलेगी, आपको और आपके डिपेंडेंट को सभी को मेडिकल फैसिलिटी मिलती है। दूसरा होता है आपका एलटीसी, लीव ट्रैवल कंसेशन। तो अगर आप कहीं ट्रैवल करने जाते हैं, कुछ डेस्टिनेशन है जिन पे इंडियन गवर्नमेंट हमें कुछ कंसेशंस देती हैं, जैसे आपका ट्रैवल का जो कंसेशन होता है वो इंडियन गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, तो वो भी हर एक कैंडिडेट के लिए अवेलेबल होता है जो गवर्नमेंट सर्वेंट है। उसके बाद हम बात करें, आपको दिवाली बोनस मिलता है, ऑनरेरियम मिलता है और फिर आपको मिलती है चिल्ड्रन ट्यूशन फी। अगर आपके दो बच्चे हैं तो दो बच्चों के लिए ट्वेल्थ तक आपको ट्यूशन फी मिलती है हर साल, जिसमें आप बच्चों का एक बार एडमिशन शो करने के बाद उनके स्कूल का पूरा ब्यौरा देने के बाद आप इस फैसिलिटी को अवेल कर सकते हो। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि फॉरेन पोस्टिंग में आपको कौन-कौन से बेनिफिट मिलेंगे। एंड I am sure बहुत सारे कैंडिडेट सिर्फ इसी पार्ट का ही वेट कर रहे होंगे कि कौन-कौन सी ऐसी चीजें हैं जो उनको फॉरेन पोस्टिंग में मिलती है, क्योंकि ये बड़ा लुक्रेटिव भी लगता है। तो चलिए बिना देर करे हम शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँगी सैलरी की। तो सैलरी को अगर कैलकुलेट करें तो वो इंडियन करेंसी में आपकी 4 से 6 लाख बैठ जाएगी। तो वो डिपेंड करेगा आप किस कंट्री में हो, किस ये फ्लक्चुएट होती है generally according to the currency of that country. तो 4 से 6 लाख के बीच में आपकी वहाँ पे सैलरी रहती है। दूसरी हम बात करें मेडिकल फैसिलिटी की, तो आप और आपके डिपेंडेंट्स सबको मेडिकल फैसिलिटी वहाँ के बेस्ट हॉस्पिटल में मिलेंगी। आपके डिपेंडेंट में आपका स्पाउस और आपके बच्चे आ सकते हैं।
अगर आपके पेरेंट्स भी डिपेंडेंट है तो वो भी आपकी इस फैमिली में इंक्लूड होंगे और वो भी आपके साथ वहाँ पे मूव हो सकते हैं। तीसरी हम बात करें एजुकेशन फैसिलिटी की, तो आपके जो बच्चे हैं वो बेस्ट स्कूल और कॉलेजेस में वहाँ से एजुकेशन ले सकते हैं और जो एजुकेशन आपके बच्चों की रहेगी वो बिल्कुल फ्री रहेगी उन स्कूल और कॉलेजेस में जो एफिलिएटेड है वहाँ की गवर्नमेंट से। और जनरली बहुत अच्छे स्कूल और कॉलेजेस होते हैं तो एजुकेशन आपकी बिल्कुल फ्री रहती है। फिर हम बात करते हैं अकोमोडेशन की, तो आपको वहाँ पे थ्री बी एच के क्वार्टर मिलता है। किसी रीजन से क्वार्टर नहीं मिल पाया तो आपकी जो अकोमोडेशन है वो किसी बढ़िया होटल में करी जाती है, तो ऐसा रुकने का कोई झंझट नहीं है। जब आप मूव करते हो इंडिया से उस कंट्री में तो आपको अपने साथ 1500 केजी लगेज जाने की परमिशन होती है, तो इसमें बहुत सारा सामान आप अपने साथ में कैरी कर सकते हो। फिर हम बात करते हैं कितने टाइम के बाद आपकी ट्रांसफर होती है। जनरली तीन साल तक आपकी एक कंट्री में पोस्टिंग रहती है, बट कुछ हार्ड कंट्रीज जो होती हैं जिसमें सर्वाइव करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, उसमें आपकी जनरली दो साल के बाद ट्रांसफर हो जाती है। ASO की फॉरेन पोस्टिंग होती है, उनके बच्चों के लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है कि उनको एनआईटी में और मेडिकल सीट्स में कुछ रिजर्वेशंस मिलती हैं। जैसे अगर आप किसी कैंडिडेट के 50% अबव हैं तो वो भी एलिजिबल हो जाते हैं। कुछ सीट्स इन बच्चों के लिए रिजर्व्ड रहती हैं, बट उसकी भी कुछ कंडीशंस हैं, लाइक ट्वेल्थ उस बच्चे ने इंडिया में पास करी होनी चाहिए। कुछ कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिनको फुलफिल करने के बाद ही उन बच्चों को एनआईटी में और मेडिकल सीट्स में जगह मिल पाती है। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट कि जब आप फॉरेन पोस्टिंग पे होते हो तो आपकी सैलरी पे कोई भी टैक्स नहीं लगता। जैसे इंडिया में आपकी सैलरी पे टैक्स लगने लग जाता है एक बार आप उस लिमिट को क्रॉस कर जाते हो, बट फॉरेन पोस्टिंग में आपके ऊपर कोई भी टैक्स इम्पोज नहीं होगा। उसके बाद हम बात करें कि जैसे अगर आप एक कंट्री से दूसरी कंट्री में मूव होते हो, फॉर एग्जाम्पल कनाडा, और उसके बाद आपकी सेकंड पोस्टिंग जो आई जापान में, आप ध्यान से सुनिए, अगर ASO का स्पाउस इंडियन गवर्नमेंट में सर्व करता है या फिर स्टेट गवर्नमेंट में सर्व करता है तो हर बार उसके स्पाउस को छह महीने की छुट्टियाँ मिलती हैं, छह महीने की लीव मिलती है, सेटलमेंट लीव। जैसे आपने सपोज कनाडा से जापान में मूव करना है तो फिर छह महीने के लिए आपके स्पाउस को इंडिया में भी लीव मिल जाएगी, एक बार वो जाके वहाँ पे पूरा सेटलमेंट आपका करा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पोस्टिंग में अगर आप जापान से सपोज मूव करते हो यूएस से, तो फिर आपको छह महीने की लीव मिलेगी ASO के स्पाउस को कि वहाँ पे वो जाके सेटलमेंट कराएँ। तो ये भी एक अच्छी चीज है, आपके स्पाउस का साथ भी आपके साथ रहता है, वो इंडिया में सर्व करते करते भी आपको वहाँ पे सेटल करा सकते हैं। ASO होते हैं वो जो यूपीएससी में सिलेक्टेड होते हैं कैंडिडेट, उनको असिस्ट करते हैं। एम्बेसी की अगर हम बात करें तो किसी भी नेशन की किसी भी कंट्री में जो एम्बेसी होती है वो उस कंट्री से बिल्कुल अलग होती है।
अगर कोई ASO वहाँ पे जाके किसी भी टाइप का क्राइम कर देता है, चाहे वो सिविल हो या हीनियस हो, तो उसके ऊपर कोई भी वहाँ का लॉ काम नहीं करेगा। उसके ऊपर जो भी लॉ काम करेगा वो इंडियन लॉ काम करेंगे। जो भी कार्रवाई उसके ऊपर होगी उसको इंडिया आने के बाद वहाँ पे होगी, मतलब उस कंट्री में वो बिल्कुल सेफ है। तो embassy a country within a country बोली जाती है। तो सपोज आप कनाडा में हो और वहाँ पे इंडियन एम्बेसी है, तो वो कनाडा की टेरिटरी नहीं मानी जाती। तो एक बार अगर आप क्राइम करते हो और आप एम्बेसी में रिपोर्ट कर देते हो तो वो गवर्नमेंट आपके ऊपर कोई भी काम नहीं करेगी, आपको इंडिया में भेजा जाएगा। एक मेजर फैसिलिटी है वो है आपके पासपोर्ट में। इंडियन गवर्नमेंट तीन टाइप के पासपोर्ट प्रोवाइड करती है। एक होते हैं white passport, white colour passport, फिर maroon colour passport and third is blue colour passport. जो जनरली सभी कैंडिडेट को इशू किया जाता है वो होता है ब्लू कलर पासपोर्ट, जो सभी सिटीजन को होता है, सभी जितने भी आपके सेलिब्रिटीज हैं उनको भी ब्लू कलर पासपोर्ट मिलता है। फिर हम बात करते हैं व्हाइट कलर पासपोर्ट की, जो ASO MEA में सेलेक्ट होते हैं उनको व्हाइट कलर पासपोर्ट मिलता है। तो व्हाइट कलर पासपोर्ट के क्या बेनिफिट होते हैं? तो अगर आप कहीं भी मूव करते हो या कहीं भी ट्रैवल करते हो और व्हाइट कलर का पासपोर्ट आपके पास है तो आपके बॉडी को चेक नहीं किया जाएगा किसी भी मशीन में। ऐसा माना जाता है कि आप इंडियन गवर्नमेंट के अंडर सर्व कर रहे हो एक अच्छी पोस्ट पे, तो आप इस चीज़ की छूट वहां पे पा लेते हो। और जो आपके सेक्शन ऑफिसर होते हैं और उससे अबव जो आपके सीनियर्स होते हैं उनको मैरून कलर का पासपोर्ट इशू किया जाता है। तो ये तो थे सारे फॉरेन पोस्टिंग के बेनिफिट्स। अब हम बात करेंगे कुछ डिसएडवांटेजेस की या जो प्रॉब्लम्स आप फेस कर सकते हो। First of all that is home sickness. अगर आपका नेचर ऐसा है कि आप अकेले अपने आप में खुश हैं मेरी तरह, आपको कोई कंपनी नहीं चाहिए, आप अपनी कंपनी में खुश रहते हो, आपको नहीं फील होता कि आप अकेले हो या दो अकेले हो, तो इस तरीके के लोगों के लिए बहुत सही रहती है फॉरेन पोस्टिंग, जिनको होम सिकनेस जल्दी जल्दी नहीं होती और लंबे टाइम तक वो सर्वाइव करके अपना काम कर सकते हैं। बट अगर आपको लगता है कि आप फैमिली के बिना, अपनी सोसाइटी के बिना नहीं रह सकते, तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि तीन साल के लिए आपकी पोस्टिंग बाहर होती है और आपको उसी एनवायरनमेंट में, उसी सोसाइटी में सर्वाइव करना पड़ता है। सेकंड है आपका वर्कलोड। आपको नोटिंग ड्राफ्टिंग ही करनी होती है और अपने सीनियर्स को असिस्ट करना होता है। तो अ, कई बार ऐसा होता है कि कई फंक्शंस या ओकेजन ऐसे आते हैं जिसमें आपका वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो जाता है और डिमांड कई बार कई कंट्रीज में ऐसी रहती है कि आपका वर्कलोड जनरली ज़्यादा ही रहता है। तो इस चीज़ को भी आप अपने माइंड में रख सकते हो। इस जितने भी इसके बेनिफिट्स हैं, जो जो चीज़ें हैं जो कैंडिडेट्स को अट्रैक्ट करती हैं, वो मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ। तो आप एक फर्म डिसीजन ले सकते हो। और स्पेशली गर्ल्स जो ASO MEA में काम करती हैं तो उनके लिए थोड़ा फैमिली को बैलेंस करके चलना, ये भी एक पॉइंट थोड़ा सा कंसर्निंग होता है। तो इन चीज़ों को अगर आप ध्यान में लेके चले तो आप एक अच्छा सा डिसीजन ले सकते हो। ये तो थी ASO MEA की वर्क प्रोफाइल, जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि आप किस एग्जाम के थ्रू सेलेक्ट होते हो, उसमें जो प्रोफाइल क्या रहता है, आपकी सैलरी क्या है, कौन-कौन सी बेनिफिट्स हैं जो आपको इंडियन पोस्टिंग में मिलेंगे और बेनिफिट्स जो आपको फॉरेन पोस्टिंग में मिलेंगे। इसके अलावा कोई और ऐसा पॉइंट है जो मुझसे छूट गया है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो और इसके बाद आपको किसकी वर्क प्रोफाइल चाहिए वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। तो thank you so much, like share and subscribe. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।